आएए देखते हैं इन्वेश्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेयर में ये निफ्टी-50 इंडेक्स में 1-1-2014 को शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोइस पॉइंट पे मार्केट थी तब 23 मार्थ 2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और करन्ट प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक, लंभी एओदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब मार्केट में बड़ी किरावट आती है तो हमारे स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन, जैसे ही मार्केट रिकवर होती है, हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए, निफ्टी के मुकाबले चार, हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे, अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को एक लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-1-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपे निफ्टी 50 शेर्स में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन निफ्टी 50 में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और current Nifty 50 investment की value है Nifty में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है Second point Nifty ने जीता Third point Nifty ने जीता तीनो points में Nifty जीत गया है Overall Nifty जीता Chart में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो कई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर Nifty मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर Nifty मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर Nifty मजबूत रहा Thank you जे खाइस